नमस्कार, स्वागत है आप सबका Radhika's Kitchen में। आज मैं लेके आई हूँ एक नया फ्लेवर। तो आज मैं बना रही हूँ पान फ्लेवर केक। ये हाफ के जी का बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने 200 सौ एम एल के कप से डेढ़ कप वेनिला का प्रीमिक्स लिया। इसमें पानी और डेढ़ टेबल स्पून ऑयल डाला है। अब इसमें पान एसेंस के फोर ड्रॉप्स डालने हैं और लिक्विड ग्रीन कलर के फोर ड्रॉप्स डालने हैं। इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने यहाँ पे छः इंच का केक टिन लिया है। इसे ऑयल से ग्रीस करके और बटर पेपर लगा के लिया है। इसमें अब बैटर डाल के 180 डिग्री सेल्सियस पे 25 मिनट के लिए इसको बेक करके लेना है। मैंने यहाँ पे पान सिरप लिया है लेयर्स के बीच में डालने के लिए और उसी के साथ में ये मसाला सौंफ ली है। ये मसाला सौंफ आपको जहाँ पर केक का सामान मिलता है वहाँ पे मिल जाएगी, या फिर जहाँ पर पान मिलता है वहाँ पर भी ये मिल जाएगी। ये मैंने ली है टूटी फ्रूटी, मैंने एक ही कलर में ली है। आप चाहे तो अलग अलग कलर की जो मिलती है मिक्स में वो भी ले सकते हैं। और ये गुलकंद लिया है, ये आधा चम्मच गुलकंद लेना है, दो चम्मच टूटी फ्रूटी और दो चम्मच सौंफ लेनी है। अब गुलकंद, सौंफ और टूटी फ्रूटी इन तीनों को अच्छे से मिक्स करके लेना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब एक केक स्पॉन्ज को थ्री लेयर्स में कट करके लेना है। यहाँ पर मैंने एक केक बोर्ड लिया है, उस पर क्रीम लगा के ली है और बीच वाली लेयर को सबसे नीचे रखना है और इसे शुगर सिरप से सोक कर लेना है। शुगर सिरप से सोक करने के बाद क्रीम लगा के लेनी है। क्रीम को पैलेट नाइफ से अच्छे से प्लेन कर लेना है। अभी पान सिरप क्रीम के ऊपर लगाना है। पान सिरप और मिक्स सोप का जो मिश्रण बनाया था वो लगाया हुआ वीडियो मेरे से थोड़ा सा गलती से स्किप हो गया। तो आप सेकेंड लेयर में देखिए मैंने किस तरह से फर्स्ट लेयर में लगाया था। अब सेकेंड लेयर को भी शुगर सिरप से सोक करके लिया और उसके ऊपर क्रीम लगा के ली है। अब उसके ऊपर पान का सिरप डालकर उसको पैलेट नाइफ से प्लेन करके लेना है।
ये जो हमने गुलकंद, सौंफ और टूटी फ्रूटी का मिश्रण बनाया था, वो मैं डाल के ले रही हूँ। फ़र्स्ट लेयर में मैंने आधा डाला था और आधा ये बाकी का बचा हुआ सेकेंड लेयर में डाल के ले रही हूँ। अब सबसे नीचे वाली लेयर को ऊपर की साइड रखा है और इसे भी शुगर सिरप से सोक करके लेना है। अब केक को क्रम कोट करके आधे घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। अब आधे घंटे के बाद मैंने केक को फ्रिज से बाहर निकाला है और इसे क्रीम से कोट कर लेना है। आप चाहे तो गुलकंद, सौंफ और टूटी फ्रूटी की जगह मसाला पान का भी यूज़ कर सकते हैं लेयर्स के बीच में डालने के लिए। बस मसाला पान यूज़ करते वक्त इस बात का ध्यान दें कि उसमें की सुपारी आपको निकाल देनी है और पान को बारीक टुकड़ों में कट कर लेना है और ग्राइंडर में थोड़ा सा क्रश करके लेना है। मसाला पान से केक में और भी टेस्ट अच्छा आता है। किसी दिन मैं आपको मसाला पान से भी केक बना के दिखाऊँगी। आज मुझे नहीं मिला, इसलिए मैंने टूटी फ्रूटी गुलकंद और सौंफ का यूज़ करके केक बनाया है। अब कार्ड या स्क्रैपर से केक को प्लेन करके लेना है। ऊपर साइड में भी केक को प्लेन कर लेना है। मैंने यहाँ पे न्यूट्रल जल लिया है। इसके तीन चम्मच कटोरी में निकाल के लेने हैं। न्यूट्रल जल से केक के ऊपर बहुत ही सुंदर शाइन आती है। अब न्यूट्रल जल में दो ड्रॉप्स लिक्विड ग्रीन कलर के ऐड करने हैं और इसी के साथ शुगर सिरप थोड़ा सा ऐड करना है और इसको अच्छे से मिक्स करके लेना है। मैंने पाइपिंग बैग ली है और ग्लास के ऊपर ऐसे रखनी है और उसमें अब ये न्यूट्रल जल डालना है। पाइपिंग बैग को थोड़ा सा कट कर लेना है। अब इस पाइपिंग बैग से पूरे केक के ऊपर न्यूट्रल जल डाल के लेना है। पूरे केक को इस न्यूट्रल जल से कोट कर लेना है। अब पैलेट नाइफ से न्यूट्रल जल को प्लेन करना है। प्लेन करते वक्त पैलेट नाइफ को एकदम हल्के हाथों से घुमाना है। नीचे साइड में भी न्यूट्रल जल को अच्छे से प्लेन करके लेना है। केक के साइड में डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने नोज़ल लिया है, इस पर कोई नंबर नहीं है। इसे अभी केक के साइड में डिज़ाइन बना के लेंगे। अगर आपके पास ये नोज़ल नहीं है तो आप पाइपिंग बैग में क्रीम भरकर उसको सिंपल कट करके ये डिज़ाइन बना सकते हैं। आप चाहे तो आपकी पसंद के अनुसार भी यहाँ पर बॉर्डर की डिज़ाइन बना सकते हैं।
रोज़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आर एलेवन नंबर का नोज़ल लिया है। इसे आप पाइपिंग बैग में डाल के ले लेते हैं। रोज़ बनाते वक्त इस बात का ध्यान देना है कि नोज़ल की जो चौड़ी साइड रहती है वो नीचे साइड में रहनी चाहिए और जो पतली साइड रहती है वो ऊपर की ओर रखनी है। सबसे पहले फ्लावर स्टैंड पे इसका बेस बना के लेना है। उसके बाद एक छोटी सी कली बना के लेनी है। कली बना लेने के बाद उल्टा यू बनाते जाना है, उससे पंखुड़ियों की डिज़ाइन बनेगी। आपको जितना बड़ा या छोटा फ्लावर चाहिए उसी हिसाब से ऐसे पंखुड़ियाँ बनाते जाइए। फ्लावर को उठाते वक्त कैंची को ओपन करना है और रख कर निकालने के बाद कैंची को बंद करके निकालना है। मैंने यहाँ पे पाइपिंग बैग में क्रीम भर के ली है और उसे वी शेप में कट करके लिया है। अब रोज़ के साइड में इसे पत्तियाँ बना के लेनी है। आप चाहे तो इसकी जगह लीफ नोज़ल का भी यूज़ कर सकते हैं पत्तियाँ बनाने के लिए। ये पान फ्लेवर का केक आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।